नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। गोवा हमेशा से ही एक बेटर टूरिस्ट डेस्टिनेशन रहा है और ऐसे में अगर आप मुंबई से गोवा जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए एकदम उपयोगी रहेगा। शांत समुद्र तट, स्वादिष्ट समुद्री भोजन और असंख्य प्राचीन वास्तुकला का बेजोड़ मिश्रण है गोवा में। और अगर आप गोवा जा रहे हैं तो मुंबई से गोवा बेहतर टूरिस्ट डेस्टिनेशन जाने की जगह रहेगा। आज हम आपको बताएंगे कि मुंबई से गोवा किस प्रकार पहुंचा जा सकता है और कौन-कौन से माध्यम हैं मुंबई से गोवा जाने के। आप मुंबई से गोवा हवाई जहाज़ के द्वारा जा सकते हैं। इसके लिए आपको डोंबिवली एयरपोर्ट पर एक घरेलू उड़ान लेनी होगी और आप आसानी से मुंबई से गोवा मात्र एक घंटे में पहुंच जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मुंबई से गोवा अगर आप फ्लाइट से जाते हैं तो आपका खर्चा कितना होगा, तो आपको बता दें इसके लिए आपके तीन से चार हज़ार रुपये खर्च होंगे। अगर आप मुंबई से गोवा रोड के द्वारा जाना चाहते हैं तो आप कर्नाटक राज्य सड़क परिवहन की बस भी ले सकते हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन की बसें भी पूर्ण रूप से उपलब्ध हैं। मुंबई, पुणे और बेंगलोर जैसे आसपास के शहरों में बस की सेवाएं बेहद सुचारू रूप से चलती हैं। इसके लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मुंबई से गोवा जा रहे हैं तो एन एच फोर के रास्ते आप जा सकते हैं और यह बेहद सुरक्षित और सुंदर रास्ता है। आप ट्रेन के द्वारा भी मुंबई से गोवा जा सकते हैं। मुख्य रूप से ट्रेन से जाना काफ़ी आसान और सुरक्षित है। आपको बता दें कि आप ट्रेन के द्वारा अगर मुंबई से गोवा जाएंगे तो पहला वास्को डी गामा और दूसरा मडगांव रेलवे स्टेशन आएगा। आप यहां से गोवा के लिए बस पकड़ सकते हैं। ये दो रेलवे स्टेशन एक व्यापक ट्रेन नेटवर्क के रूप में देश के विभिन्न हिस्सों से अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं। दिल्ली से मडगांव के लिए नियमित ट्रेन चलती है, जिसमें गोवा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, त्रिवेंद्रम एक्सप्रेस प्रमुख हैं, जबकि पणजी से मडगांव रेलवे स्टेशन की दूरी 38 किलोमीटर है और Vasco da Gama railway station से गोवा की दूरी 29 किलोमीटर बताई जाती है। यात्री रेलवे स्टेशन के बाहर से टैक्सी की सेवा भी ले सकते हैं। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।